क्या कोई भी एक्टर किसी भी तरह से किसी पशु पक्षी, जानवर या बड़े बूढ़े बच्चे या किसी अजीबो गरीब की तरह रोल कर सकता है? मतलब उसी की तरह दिखे भी और उसी की तरह हाव भाव भी हों, क्या ऐसा पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल हो गया है आज, क्योंकि आ गई है motion capture technology. क्या होती है ये motion capture technology, बताऊंगा आज के फिल्मी फंडे में। Hello friends, welcome to Filmy Funday, Joinfilms Academy, the practical film school. और आप देख रहे हैं बॉलीवुड का Google Joinfilms YouTube channel. Motion capture technology ये कमाल की टेक्नोलॉजी है। आज जैसे जैसे साइंस और टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है, वैसे वैसे ही आपने देखा होगा कि फिल्म मेकिंग बदलती जा रही है। पहले vfx को देखकर और उसके इफेक्ट्स को देखकर ही हमें लगता था यार ये कितनी अजीब बात है, कैसे पॉसिबल है। लेकिन आज vfx या ग्रीन स्क्रीन जो इफेक्ट होते हैं वो तो मोबाइल में बच्चे बच्चे कर लेते हैं, तो वो इतनी कोई बात नहीं रह गई है। लेकिन motion capture technology जो है उसने फिल्म मेकिंग को एक नए आयाम दिए हैं कि आप अपनी कल्पना शक्ति में जो भी कहानियां सोच रहे हैं उनको पर्दे पे साकार करके दिखा सकते हैं और ऑडियंस एक नया एक्सपीरियंस ले सकती है। जो चीज़ें आज दिख नहीं सकती वो भी आप दिखा रहे हैं। आजकल की जितने भी आपने फिल्में देखी होंगी उसमें देखा होगा कि जो जानवरों के हैं या पशु पक्षियों के हैं उनके भी हाव भाव एक्सप्रेशन सारे दिखते हैं, जो कि पहले पॉसिबल नहीं था। क्या कोई सोच सकता था कि कोई एक्टर मौत के बाद भी एक्टिंग कर सकता है? आज ये पूरी तरह संभव हो गया है और ये सब कुछ पॉसिबल हुआ है motion capture technology से। आज के वीडियो में मैं भी डिटेल में बताने वाला हूं, तो अगर आप एक्टर हैं, राइटर हैं, डायरेक्टर हैं, फिल्म मेकर हैं, कोई भी हैं, आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। बस इसको आखिर तक देखिएगा, क्योंकि अगर एक्टर हैं तो आपको समझ में आएगा कि इस तरह के रोल अगर आपको करने पड़े तो आप कैसे करेंगे। अगर आप फिल्म मेकर हैं तो आपको समझ में आएगा कि अगर आप कोई ऐसा सब्जेक्ट बनाना चाहते हैं तो उसके लिए क्या ज़रूरी है। अगर आप राइटर हैं तो आपके लिए तो बहुत ही बढ़िया होने वाला है, क्योंकि अब आप कुछ भी सोच सकते हैं, अपनी कल्पना शक्ति को कितना भी विस्तार दे सकते हैं, क्योंकि अब टेक्नोलॉजी आपके सपोर्ट में है। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा। जो लोग पहली बार जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, क्योंकि अपनी तरह का बॉलीवुड में एंट्री को लेकर जितना भी कंटेंट है वो सबसे ज़्यादा अवेलेबल है आज नंबर वन चैनल JoinFilms पे। दो हज़ार से ज़्यादा वीडियो अवेलेबल है आपके लिए, क्योंकि हम जानते हैं कि आपका सपना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और उसे पूरा करने के लिए हम अपनी तरफ से जितना भी हाथ बढ़ा सकते हैं हम ज़रूर बढ़ाएंगे। तो बात करते हैं motion capture की। आपने अवतार और प्लैनेट एप्स जैसी फिल्में देखी ही होंगी, ये इसी motion capture technology से शूट की गई हैं। इंडियन फिल्म आदि पुरुष में भी इसी टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है। सबसे पहले बात करते हैं motion capture आखिर है क्या। motion capture एक ऐसी एडवांस टेक्निक है जिसकी मदद से किसी ऑब्जेक्ट या ह्यूमन के मूवमेंट को रिकॉर्ड किया जाता है। इसमें किसी भी एक्टर के मूवमेंट्स को डिजिटली रिकॉर्ड किया जाता है और फिर उसे सीजीआई की मदद से बनाए गए थ्री डी मॉडल में ट्रांसफर कर दिया जाता है।
इसमें एक्टर के फेशियल एक्सप्रेशंस, हैंड का मोशन, फेस का मोशन, फिंगर मोशन यानी पूरी बॉडी के मूवमेंट रिकॉर्ड किए जाते हैं। इसे रिकॉर्ड करने के लिए एक्टर को एक motion capture suit पहनाया जाता है, जिसमें स्पेशल मार्क लगे होते हैं जिन्हें कैमरा ट्रैक करता है। इसके अलावा एक कैमरा डिवाइस फेस के सामने भी लगा होता है जो कि एक्टर के फेशियल एक्सप्रेशन को रिकॉर्ड करता है। ये इतना सटीक होता है कि एक्टर की आंखों के, होठों के, यहाँ तक कि चेहरे के मसल्स के हल्के से हल्के, बारीक से बारीक मूवमेंट को भी रिकॉर्ड करता है। ये सब एक्शन motion capture डिवाइस की मदद से एनिमेटेड डाटा के रूप में रिकॉर्ड कर लिया जाता है और उस डाटा को थ्री डी मॉडल को एनिमेट करने के लिए अप्लाई कर दिया जाता है। तो वो थ्री डी मॉडल भी वही एक्शन करता है जो एक्टर ने किए थे। जैसे आपने animation फिल्मों में देखा होगा कि एक्टर का टू डी या थ्री डी मॉडल बनाया जाता है और फिर टेक्सचरिंग, लाइटिंग का काम होता है। इसके बाद एनिमेटर उसमें animation डालता है। ठीक उसी तरह से मॉडल बनाया जाता है। इसमें थ्री डी मॉडल ठीक हूबहू वैसा ही मूवमेंट या एक्शन करता है जैसे एक्टर motion capture suit पहनकर करता है। अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि जब एक्टर ही एक्टिंग करता है तो उसके थ्री डी मॉडल में उसके मोशन ना डालकर सीधे एक्टर को ही शूट क्यों नहीं कर लिया जाता? सीजीआई के द्वारा बनाए थ्री डी मॉडल की जरूरत ही क्या है? तो मेरे जवाब से पहले आप कुछ छोटे-छोटे सीन देखिए। अब ये सीन देखकर आपको अपने सवाल का जवाब पूरी तरह से मिल गया होगा। फिल्म लॉर्ड ऑफ रिंग का ये कैरेक्टर फिल्म हिस्ट्री का पहला ऐसा कैरेक्टर जिसे पूरा का पूरा motion capture की मदद से ही शूट किया गया है। अगर इसे motion capture की मदद से शूट नहीं करते तो क्या कोई एक्टर ऐसा रोल कर सकता था? बिल्कुल नहीं। हाँ, कुछ हद तक प्रोस्थेटिक मेकअप की मदद से शूट कर सकते थे, लेकिन हर बार ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि इसके साथ दूसरे चैलेंज भी होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल प्लैनेट एप्स में जो एप्स के कैरेक्टर हैं और एवेंजर्स में थानोस का कैरेक्टर भी motion capture की मदद से ही शूट किए गए हैं। तो क्या प्रोस्थेटिक मेकअप या सीजीआई animation की मदद से इतना शानदार और विश्वसनीय कैरेक्टर बन सकता था? बिल्कुल नहीं। जो एकदम हूबहू पूरे एक्सप्रेशन के साथ एक्टिंग कर सके? आपका जवाब भी होगा नहीं। इसलिए motion capture इतना इंपॉर्टेंट है। motion capture का सबसे बड़ा फायदा यही है कि अगर थ्री डी सॉफ्टवेयर में मैनुअल animation किया जाए तो वो काफ़ी समय लेता है और साथ में एकदम से रियल एक्सप्रेशन लाना मैनुअल animation से थोड़ा कठिन है।
यही motion capture की बात करें तो वहाँ आसान हो जाता है और animation भी एकदम से ओरिजिनल लगता है। इसलिए motion capture आजकल मॉडर्न सिनेमा के लिए इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके बिना शायद हम Avatar, Avengers, Tintin, Planet Apes जैसी फिल्में उस लेवल पर नहीं देख पाते जिस लेवल पर आज बनी है। इसलिए अगर मैं कहूं कि motion capture film making का फ्यूचर है तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। अब कई लोग सोच रहे होंगे कि मैंने लगभग सभी विदेशी फिल्मों के उदाहरण दिए हैं, लेकिन क्या इंडिया में motion capture technology से कोई फिल्म शूट की गई है या नहीं? तो इंडिया की पहली three motion capture film थी कोचादियान, जिसमें रजनीकांत और दीपिका जैसे बड़े स्टार्स ने काम किया था। इसके अलावा टीवी सीरियल्स vighnaharta ganesha में भी गणेश के कैरेक्टर के लिए इसका यूज किया गया है। लेकिन अब सबसे ज़्यादा उम्मीदें ओम राउत की फिल्म आदि पुरुष से हैं, जिसमें motion capture का इस्तेमाल किया जाएगा और वर्ल्ड क्लास फिल्मों की तरह इसकी क्वालिटी होगी। motion capture का इस्तेमाल फिल्म इंडस्ट्री के अलावा गेमिंग इंडस्ट्री, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में भी बहुत किया जाता है। आजकल के लगभग सभी थ्री डी गेम्स इसी टेक्नोलॉजी की मदद से बनाए जा रहे हैं। अब motion capture को समझ लिया है तो इसके कुछ एडवांटेजेस भी समझ लेते हैं। आप सभी ने फास्ट एंड फ्यूरियस सीरीज जरूर देखी होगी। उसमें काम करने वाले एक्टर पॉल वॉकर की मौत एक एक्सीडेंट में हो गई थी। तब उस फिल्म की शूटिंग अधूरी रह गई थी। फिल्म में करोड़ों रुपए लग चुके थे। ऐसे में एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर बीच में गायब भी नहीं कर सकते थे, तो filmmakers ने उस फिल्म में पॉल वॉकर के भाई से एक्टिंग करवाई और बाद में असली पॉल वॉकर का थ्री डी मॉडल बनाया और उसे उसके भाई के चेहरे से रिप्लेस कर दिया। इस तरह फिल्म में हमें हूबहू असली पॉल वॉकर ही एक्टिंग करते नजर आते हैं। तो ये पूरी तरह से तो motion capture से नहीं किया गया, लेकिन एक तरह से सीजीआई और vfx आर्टिस्ट ने motion capture की तरह ही टेक्नोलॉजी अपनाई थी। तो आजकल motion capture से किसी मरे हुए व्यक्ति का कैरेक्टर भी आसानी से बनाया जा सकता है। इसके अलावा motion capture से किसी भी एक्टर के बॉडी डबल को भी आसानी से बनाया जा सकता है। ये तो एडवांटेजेस हुए। अब कुछ डिसएडवांटेज की भी बात कर लें और इसके चैलेंजेस की भी बात कर लेते हैं। अगर समस्या की बात करें तो सबसे बड़ी समस्या ये है कि motion capture को रिकॉर्ड करने के लिए एक स्पेशल डिवाइस, सूट और सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होती है, जो हो सकता है कि किसी छोटे प्रोडक्शन हाउस के लिए संभव ना हो पाए। इसके अलावा motion capture को रियल टाइम में देखने के लिए अच्छे सिस्टम मशीन की ज़रूरत होती है, जो बहुत महंगे होते हैं। ये तो फाइनेंशियल चैलेंजेस की बात हुई। इसके अलावा जब एक्टर ये सूट पहनकर एक्टिंग करते हैं तो उनके लिए नॉर्मल नहीं होता, क्योंकि बॉडी पर स्पेशल सूट के साथ साथ कैमरा भी लगा होता है, इसलिए नॉर्मल बॉडी मूवमेंट नहीं हो पाता है। इसके लिए एक्टर्स को स्पेशल ट्रेनिंग की ज़रूरत पड़ती है। सो फ्रेंड्स, ये था motion capture पर मेरा स्पेशल वीडियो, क्योंकि आप लोगों ने बार-बार रिक्वेस्ट किया था कि आपको टेक्निकल वीडियोस देखने, और मुझे ये जानकर बहुत अच्छा लगा। मैं भी यही चाहता हूं कि फिल्म टेक्नोलॉजी के बारे में, नए-नए अपडेट्स के बारे में आप सभी कलाकारों को, टेक्नीशियंस को मैं बताता रहूं, ताकि जब भी फिल्म इंडस्ट्री में आने का आपका मन करे तब आएँ तो आपको सब कुछ पता होना चाहिए। भले पूरा नहीं लेकिन थोड़ा-थोड़ा तो मालूम ही होना चाहिए। बाकी तो आप अपने अनुभव से सीख सकते हैं, या अगर प्रॉपर ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं प्रैक्टिकली, तो Joinfilms Academy को ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आप जो स्क्रीन पर नंबर दिया गया है उस पर कॉल कर सकते हैं, सिंपली अगर कोई गाइडेंस भी चाहिए, आपको काउंसलिंग की भी जरूरत है कि मैं करियर में कैसे आगे बढ़ूं, उसके लिए भी आप Joinfilms की सपोर्ट टीम को कॉल कर सकते हैं। आज का वीडियो दिल से मुझे बताइएगा कैसा लगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और इसको सबके साथ शेयर कर दीजिए, क्योंकि सब लोग अपग्रेड हो जाएंगे। सबको अपग्रेड करना, खुद को अपग्रेड करना, यही Joinfilms का मिशन है। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए, जमे रहिए। All the very best.
I can, I will join films someday. मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम करेंगे Joinfilms एक दिन।